लातेहार से एक बड़ी खबर सामने आ रही है। लातेहार के महुआडार में माउवादियों का तांडब निर्मान कार्य में लगे आठ वाहनों को जलाया। माउवादियों ने जिले में एक बार फिर अपनी उपस्थिती दर्ज कराते हुए शनिवार की रात निर्मान कार्य में लगी एक कम्पनी के आठ वाहनों में आग लगा दी। घटना महुआडार थानाक्षेत्र की है। प्राप्त जानकारी के अनुसार जिले के महुआडार थानाक्षेत्र अंतर गदबास कर्चा पुलिस पिकेट के निकट स्थित कंस्ट्रक्शन कम्पनी की साइडिंग में माउवादियों ने बीती रात जम कर उतपात मचाया। माउवादियों ने इस दौरान साइडिंग में खड़े जेसीबी, पोकलेन, टैंकर समेत आठ वाहनों में आग लगा दी। इस घटना में सभी वाहन जलकर पूरी तरह खाक हो गए हैं। बताया जा रहा है कि माउवादियों ने सडक निर्मान कार्य में लेवी को लेकर इस घटना को अंजाम दिया है। नकसलियों ने घटना के बाद हस्तलिखित परचा छोड़ कर कर घटना की जिम्मेदारी भी यी है। बताया जाता है कि महुआडार में बासकर्चा मोर से लेकर कुलो मोर तक सड़क का निर्मान किया जा रहा है। माउवादियों के द्वारा प मारपीत करते हुए उसका मोबाईल लूट लिया। माउवादियों ने इस दोरान एक हस्तलिखित परचा फेक कर घटना की जिम्मेदारी ली और काम बंद करने का फर्मान जारी किया। माउवादियों ने जिस जगए घटना को अंजाम दिया है। वह स्थल पुलिस कैम्प कब का घटना है। 10.30 रात में किसके द्वारा जलाया गया है। महावादी के द्वारा है। क्या बोला हुए लोगे एक संस्क्रेसार हैं हम लोगों को कुछ नहीं मिला है आज तक नहीं मिला है। अने लेभी के चलते हैं यहां का हवाली किया गया। यहां पर आपके किसी लूट में काम करते हैं। गाड है। का नाम हो आपका। यहां तो लूट के अत्ता हैं के संख्या में थे। आपको मार पीट भी किया गया क्या है। आपको मारा है। का से मारा दंटा से सभाथियार में था किया और क्या बोलाव लो काम बंदे कानी ने देश दिया आपका का नाम हुआ आपका का नाम हुआ